नमस्कार फाइटर समाचार में आपका स्वागत है पेशाज 24 अगस्त मंगलवार सुबा 6 बजे राजस्थान की खास खबरे जोद्पुजिले के मंडूर थाना अंतरगत बासनी तंबूलिया के पास एक निर्माना धिन मकान की बालकनी गेर गई हाथसे में दो मजदूरों की मौत हो गई जबकि एक घायल को इलास के लिए अस्पतार पहुचाया गया है पुलिस ने बताया कि विकास प्रजापत की मकान का निर्मान चल रहा था यहां चार कारीगर वे दो मजदूर काम कर रहे थे प्रिज़रान निर्मान धिन बालकनी गेर गई इस हाथसे में दो मजदूरों की मौत हुई है इनमें एक मजदूर की पहचान पारस मेगवाल के रूप में हुई है जबकि दूसरे की पहचान अभी नहीं हो पाई है पिलहाल मौके पर काम बंद है पुलिस ने म्रतकों की शवों को पोस्ट माटम के लिए अस्पताल पहुचाया है पुलिस मामले की जांच कर रही है राजस्तान में मंत्री मंडल विस्तार और फेर बदल पर लेटिस्ट गपशप शामने आ रही है अब कॉंग्रेसियों की नजर 28 अगस्त पर तिकी हुई है क्योंकि आम तोर पर शनिवार को शपत ग्रैन के कारेक्राम होती है बताने की इसी तरह की पुरानी परंपरा रह चुकी है हलांकि पंडितों ने दूसरा मुहुरत 29 अगस्त का निकाला है वैसे भी अगले महीने विधानसबा सतर का अगाज होना है विधानसबा सतर से पूरा नए मंत्रियों को भी तयारी के लिए कम से कम एक हफ्ते का समय चाहिए लिहाज अगस्त का ये महीना बेहर एहम माना जा रहा है वहीं मंतरी मंदल में पहली बार जीत कर आने वाले विधायकों को मंतरी मंदल और राजनीतिक न्यूक्टियों में जगए नई देने के फॉर्मूले के तेट अब ऐसे विधायकों को संसदिय सचिव बनाने की तयारी की चारी है चिताटगर्चले की गंगरार थानक शेतर में दो दिन पहले हुई जमीनी विवाद में DST और S24 को निलंबित किया गिया है राजस्तान की महानिदेशक M.L. लाठर ने DST कमल जांगिड को निलंबित कर दिया इसे तरह राजस्तान की अतिरिक तमानिदेशक पुलिस सतरकता बिज्जु जॉल्ड जॉसेफ ने थानादिकारी शेवराज गुजर को भी निलंबित कर दिया इस आदेश को डिप्टी कमल जांगिड की उपस्तिती में बिंगू विधाय कर अजेंदर सिंग भिंदूरी के गंगरार खानादिकारी की गुट्सी पर बैठने को लेकर जोड कर देखा जा रहा है गंगरार के स्टेशन के पास करोड रुपे की एक विवादित जमीन है बिलवाडा की एक उध्योगी का समू ने अपना हक बताते हुए चार दिवारी बनाने की कोशिश की इस पर दूसरे पक्ष ने अपना दावा पेश कर मारपिट की दूसरे पक्ष के बेंगु विधाय का रजेंदर सिंग विधूडी को मौके पर बुलाया उन्होंने भिलवाडा की उध्योगी का समू की खिलाफ मामला दर्स करवाया था रास्ट्रिय राजमार्ग रेलवे रूट स्टेडियम वियर हाउस पावर ग्रेड पाइपलाइन जैसे सरकारी बुन्यादी धांचा संपतियों को नीजिक शेतर को कमाई के लिए लीज पर देकर केंदर की मोदी सरकार करीब 6 लाग करोड रुपे जुटाने की तयारी कर रही है वितमंत्री निर्मला सीतारमन ने इसके लिए नैशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन प्रोग्राम के शुरुआत की वितमंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि इन एसेट का ओनर्शिप सरकार के पास ही रहेगा बसी ने कमाने के लिए ही पार्टी को दिया जाएगा जिसे वे कुछ साल के बाद वापस कर देंगे नेशनल मोनेटाइजेशन पाइप्लाइन के इंदर सरकार की अगले चार साल में एसेट से कमाई की एक योसना है नीजिक शेतर ऐसे बहुत सारे इंफ्रस्ट्रक्चर का विकास करेंगे और उस पर कई साल तक कमाई करेंगे कोटा चले के बपावर थानक शेतर के मोईकला में चामुंदा मंदिर मार्ग पर स्थित एक खदान में भरे पानी में डूबने से एक बालक की मौत होने की जानकारी सामने आई है सुषना पर पहुंची पुलिस ने मृत बालक के शव को खदान से निकलवा कर अस्पताल की मोचरी में रखवाया है पुलिस ने बताया कि हाथ्चे में दसवर्षे बालक रिशब की मौत हो गई पुलिस मामले की जांच कर रही है सिरोही चले की रेवदर्थानक शेतर की दौलपुरा पैट्रोल पंप के पास अग्यात वहन ने बाइक सवर को टक्कर मार दी आच्चे में बाइक सवर व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई जबकि एक अन्य व्यक्ति घायल हो गया सूशना पर पहुंचे पुलिस ने मौतक के शव को अस्पताल की मोचरी में रखवाया है वहीं घायल को अस्पताल में भरती करवाया जहां जिकित्सकों ने प्राथमे को पचार के बाद उसे गुजरात रैफर कर दिया पुलिस अग्यात वहन चाल की तलाश कर रही है पुरा मुख्य मंत्री और भाजपा के रास्ट्रे उपद्यक्ष वसंद्रा राजे ने परदेश सरकार से पस्चमी राजस्तान में सूख्य की कारण किसानों को हो रही नुकसान पर चिंता जाहिर की है साथी परदेश सरकार से इस सक्षेतर में जल्द ही गिरदावरी करवा कर परभावित किसानों को जल्द उचित मुआवज़ा दिलवाने की मांग की है राजे ने अपने ट्वीट कर लिखा कि पस्चमी राजस्तान सूख्य की चपेट में है मेडिया रिपोर्ट की अनुसार भी कल बुआई की केवल 10-15 प्रतिशत फसले ही बची है और खेती को करीब 2000 करोड रुपे का नुकसान का अनुमान है जिसे किसानों की भी चिंता बढ़ गई है SME राजसरकार को फसल खराबे की जल्द गिर्दावरी करवा कर किसानों को उचिद मुआवसा पर दान करना चाहिए उतरपस्चिम रेलवे पर चार ट्रेनों में MST की स्वीदा मिलेगी मिली जानकारी के नुसर सीकर लोहारू सीकर स्पैशल जैपूर सूरतगर जैपूर स्पैशल जैपूर फुलेरा जैपूर स्पैशल और जैपूर मारवर जुंक्षिन जैपूर में जैपूर से अजमेर तक ट्रेन में MST की स्वीधा मिलेगी इन सभी ट्रेनों में मासिक सीजन टिकेट में से यात्रा स्वीधा मिल सकेगी अब तक कुल 23 ट्रेनों में रेलवे ने MST की इसे यात्रा की अनुमती दी है कॉंग्रेस एक बार फिर बिना जिला और ब्लॉक स्तर पर संगठन के ही पंचायती राज चुनावों में उतर गई है मुख्या मंत्रिय शोक गहलोत और पूरव डिप्टे सीम सचीन पाइलेट के खेमों के बेच चल रहे कॉंग्रेस में बिना ग्रास रूट संगठन के ही 13 महीने निकाल दिये हैं जिला और ब्लॉकों में संगठन के बिना पार्टी चुलाने का यह रिकॉर्ड है कॉंग्रेस में पिछले साल पूरव डिप्टे सीम सचीन पाइलेट के बगावत के बाद 14 जुलाई को कॉंग्रेस की परदेश से लेकर जिला और ब्लॉक स्तर तक की कार्यकारीनी को भंग कर दिया था इस साल जनवरी में 49 परदेश पदा अधिकारियों की न्युक्ति कर दी लेकिन जिला और ब्लॉक में न्युक्तिया नहीं हुई कोटा ग्रामिन पुलिस ने रामगंज मंडी में जुलर्स की दुकान में हुई नकबसनी का खुलासा करती हुई एक आरोपी को गिरफतार कर लिया पुलिस ने आरोपी से 15 लाख रुपे कीमत के 15 किलो 300 ग्राम चांदी वे 14 ग्राम सोने के जेवर बरामत कर लिये ग्रामिन अस्पी शरद चौदरी ने बताया कि परिवादी रामगंज मंडी बजार नंबर 5 निवासी नरेंदर सोनी ने थाने में दर्स करवाई रिपोर्ट में बताया था कि रक्षबंदन का त्योहार होने से रविवार को दुकान शाम 5 बजे बंद कर दी थी सोनवार सुबे 9 बजे दुकान पर पहुंचे तो दुकान का शटर लगा हुआ था लेकिन दुकान के ताले तूटे पड़े थे और सोने चांदी के अभुशन गाइब थे पुलिस ने मामले में अरूपी ब्रह्मापूरी मोहला मतुरलाल हलवाई के पास बजार नमबर 2 रामगुंज मंडी निवासी राहूर सोनी को गिरफतार कर लिया चिताडगर चिले के कपासन थानक शेतर में जरीले जानवर के काटने से किसान की मौत होने की जानकारी सामने आई है सूशना पर पहुंची पुलिस ने बताया कि मृतक किसान की पहचान ताराखेडी निवासी भगवती परसाद शर्मा के रूब में हुई है बगवती परसाद खेट पर रखवाली कर रहा था उसी दुरान उसे किसी जरीले जानवर ने काट लिया जिससे उसकी मौत हो गई पुलिस ने शव का पोस्ट माटम करवा कर शव परीजनों को सौब दिया है